24 घंटे में से इस दो टके का नेटवर्क खत्म कर दूंगा। बाबा सिद्दीकी के मर्डर के बाद Lawrence Bishnoi को pappu yadav ने दी खुली चुनौती। नमस्कार, मैं संयुक्ता देशमुख और आप देख रहे हैं Khabar 10tak। बाबा सिद्दीकी की हत्या के बाद बिहार के निर्दलीय सांसद pappu yadav ने Lawrence Bishnoi को खुली चुनौती दी है। pappu yadav ने कहा है, अगर कानून अनुमति दे दे तो 24 घंटे में Lawrence Bishnoi जैसे दो टके के अपराधी के पूरे नेटवर्क को खत्म कर दूंगा। महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री और 3 बार के विधायक बाबा सिद्दीकी की हत्या को लेकर राजनीति शुरू हो गई है। विपक्ष शिंदे सरकार पर हमलावर है, जबकि इतने बड़े नेता की हत्या हो सकती है तो राज्य में जनता कितनी सुरक्षित है। इस बीच बिहार के निर्दलीय सांसद pappu yadav ने गैंगस्टर Lawrence Bishnoi को खुली चुनौती दी। pappu yadav ने कहा है, अगर कानून अनुमति दे तो 24 घंटे में Lawrence Bishnoi जैसे दो टके के अपराधी के पूरे नेटवर्क को खत्म कर दूंगा। पूर्णिया के सांसद pappu yadav ने एक्स पर लिखी अपनी पोस्ट में विवादित शब्दों का इस्तेमाल किया है। उन्होंने लिखा है, ये देश है या फिर फौज है। एक अपराधी जेल में बैठकर चुनौती दे रहा है, लोगों को मार रहा है, लेकिन सभी मूकदर्शक बने हुए हैं। pappu yadav ने कहा कि Lawrence Bishnoi ने कभी मूसेवाला को मरवा दिया, कभी करनी सेना ने मुखिया को मरवाया और अब एक उद्योगपति राजनेता को मरवा डाला। pappu yadav ने Lawrence Bishnoi को दो टके का अपराधी बताया। उन्होंने इसी पोस्ट में गैंगस्टर को चुनौती देते हुए कहा कि अगर कानून इजाजत दे तो 24 घंटे में Lawrence Bishnoi जैसे दो टके के अपराधी को का पूरा नेटवर्क मैं खत्म कर दूंगा। इससे पहले pappu yadav ने जो पोस्ट की थी उसमें बाबा सिद्दीकी को बिहार का बेटा बताया था। दरअसल बाबा सिद्दीकी बिहार के ही रहने वाले थे और बाद में मुंबई जाकर अपनी राजनीति शुरू करी थी। इसमें उन्होंने महाराष्ट्र में महाजंगल राज बताया था। pappu yadav ने लिखा था कि वाई सिक्योरिटी सुरक्षा में सरकार समर्थक पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी की हत्या महाराष्ट्र में महाजंगल राज का शर्मनाक प्रमाण है। बिहार के बेटे बाबा सिद्दीकी की हत्या अत्यंत दुखद है। बीजेपी महागठबंधन सरकार अपने दल के इतने रसूख वाले नेताओं की रक्षा न कर पा रही है तो आम लोगों का क्या होगा। एनसीपी नेता बाबा सिद्दीकी की शनिवार देर रात में बांद्रा इलाके में गोली मारकर हत्या कर दी गई।
उनकी हत्या की जिम्मेदारी Lawrence Bishnoi gang ने ले ली। बिश्नोई गैंग ने सलमान खान और दाऊद गैंग के करीबियों को धमकी भी दी। उन्होंने कहा कि ऐसे लोग अपना हिसाब किताब रखना। बाबा सिद्दीकी का राजनीति के साथ साथ बॉलीवुड के लोगों से काफी करीबी रिश्ता था। उनकी इफ्तार पार्टियों में बड़ी-बड़ी हस्तियां शामिल होती थी। वह हाल ही में कांग्रेस पार्टी छोड़कर एनसीपी अजीत पवार में शामिल हुए थे। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल Khabar 10tak को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। नमस्कार।